आज का मेरा विषय है वर्ण विचार और उनका उच्चारण स्थान। तो सबसे पहले मैं वर्ण के बारे में बताना चाहूँगा कि इसकी परिभाषा क्या होती है और इसके कितने भेद हैं। उस छोटी से छोटी ध्वनि का नाम वर्ण या अक्षर है जिसके आगे टुकड़े ना किए जा सकें, उसे वर्ण या अक्षर कहा जाता है। जैसे अ, क, च, ट, त, प इत्यादि। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर जो बिना वर्णों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें स्वर कहा जाता है। हिंदी भाषा में ग्यारह स्वर हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। तो ग्यारह स्वर हैं। दूसरा भाग है इसका व्यंजन। तो व्यंजन की संख्या है तैंतीस। तो इसकी परिभाषा है व्यंजन जो शब्द स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें व्यंजन कहा जाता है। तो व्यंजन हुए क से लेकर ह तक तैंतीस व्यंजन हो गए। तो ये थे हमारे वर्ण और उसके भेद। अब हमने इन वर्णों को हम ध्वनियाँ भी कहते हैं। तो इनको हम हिंदी भाषा में जो इनका उच्चारण स्थान है उसके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले हमारा कंठ की बात आती है। तो जो ध्वनियाँ कंठ की सहायता से बोली जाती हैं उन्हें कंठ ध्वनियाँ कहा जाता है। जैसे अ, आ, क, ख, ग, घ, ञ, ह, अ। ये हमारी ध्वनियाँ जो हैं वो कंठ की सहायता से बोली जाती हैं। इसी प्रकार से तालु की सहायता से जो ध्वनियाँ बोली जाती हैं उन्हें तालव्य ध्वनियाँ कहा जाता है। जैसे इ, ई, च, छ, ज, झ, ञ, श, य इत्यादि। तो ये ध्वनियाँ जो हैं वो तालु की सहायता से बोली जाती हैं। उसके बाद मूर्धा की सहायता से जो ध्वनियाँ बोली जाती हैं उन्हें मूर्ध्या ध्वनियाँ कहा जाता है। जैसे ट, ठ, ड, ढ, ण, ऋ, र, श।
तो ये ध्वनियाँ जो हैं वो मूर्धा की सहायता से इन्हें मूर्ध्य ध्वनियाँ कहा जाता है। तत्पश्चात दांत की सहायता से जो ध्वनियाँ बोली जाती हैं उन्हें दंत्य ध्वनियाँ कहा जाता है। वो हैं त, थ, द, ध, न, ल, स। तो ये ध्वनियाँ दांतों की सहायता से बोली जाती हैं। इसी प्रकार कुछ ध्वनियाँ ओष्ठ की सहायता से बोली जाती हैं, जैसे उ, ऊ, प, फ, ब, भ, म। तो ये ध्वनियाँ ओष्ठ की सहायता से बोली जाती हैं और इन्हें ओष्ठ्य ध्वनियाँ कहा जाता है। उसके बाद कुछ ध्वनियाँ हमारे पास मिश्रित होती हैं जो कंठ या तालु की सहायता से या कंठ या ओष्ठ की सहायता से या दांत या ओष्ठ की सहायता से बोली जाती हैं। जो ध्वनियाँ कंठ और ओष्ठ की सहायता से बोली जाती हैं उन्हें कंठोष्ठ्य ध्वनियाँ कहा जाता है, जैसे ओ, आ। ये कंठोष्ठ्य ध्वनियाँ हैं। उसके बाद जो ध्वनियाँ कंठ और तालु की सहायता से बोली जाती हैं उन्हें कंठ तालव्य ध्वनियाँ कहा जाता है, जैसे ए, ए। उसके बाद जो ध्वनियाँ दांत और ओष्ठ की सहायता से बोली जाती हैं उन्हें दंतोष्ठ ध्वनियाँ कहा जाता है, जैसे व। उसके बाद हमारे पास कुछ ऐसी ध्वनियाँ भी हैं जो नासिका की सहायता से बोली जाती हैं, उन्हें नासिक्य ध्वनियाँ भी कहा जाता है, जैसे ञ, ञ, ण, न, म। इस प्रकार से अभी वर्ण की परिभाषा, उसके भेदों के बारे में जानकारी दी। तत्पश्चात मैंने ध्वनियों के उच्चारण स्थान बताए। अब यहीं पर मेरा जो टॉपिक था वो संपन्न होता है। धन्यवाद।